Hello everyone, this is Ayush Upadhyay and welcome back to our next session. ठीक है, आज हम करने वाले हैं vocab। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले वर्ड से, जो है अकॉर्ड। देखिए, अकॉर्ड को सबसे पहले अगर हम पार्ट ऑफ स्पीच देखें तो वो एक नाउन की तरह परफॉर्म करता है। अकॉर्ड का मतलब होता है सहमति, यानी कि एग्रीमेंट होना किसी के साथ। अब ये ज़्यादातर जो है, जैसे कि अगर दो देशों के बीच में कोई एग्रीमेंट हो रहा है तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं, या इस, इसका सिनोनिम बन जाएगा स्टेट ऑफ हार्मनी। एंटोनिम है डिसहार्मनी, यानी कि आप एग्री नहीं करते हो या डिसएग्री हो, तो डिसएग्रीमेंट। एग्जाम्पल से देखते हैं, we are in accord concerning the method of handling this problem, यानी कि वे एग्रीमेंट के कंसर्न में है कि किस तरीके से इसको हैंडल किया जाए एग्रीमेंट के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर आते हैं, एन्योलमेंट। देखिए, एन्योलमेंट को भी हम एक नाउन की तरह यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है अवॉइडिंग या इनवैलिडेशन, यानी कि कोई चीज़ एम्प्टी है या इनवैलिड है तो उसको हम यूज़ करते हैं एन्योलमेंट की तरह। वॉइड, वॉइड का मतलब हो जाता है, देखिए यहाँ पे वॉइड, जो वॉइड वर्ड है इसका मतलब हो जाता है कोई चीज़ एम्प्टी है, खाली है, नल है, नल बोल सकते हो आप। ठीक है, तो इस तरीके से यूज़ करते हैं। सिनोनिम बन जाता है एब्रोगेशन, इनवैलिडेशन, नेगेशन, नलीफिकेशन या एक्सटर्पेशन। इस तरीके से इसको यूज़ करते हैं एज अ सिनोनिम। एंटोनिम देखते हैं तो कंज्यूमेशन, ठीक है, कंज्यूमेशन हो जाता है, यानी कि वो एम्प्टी नहीं है, यानी कि एक फुल है वो। एग्जाम्पल देखते हैं, the two parties sought an annulment to the contract that bound them together. जो दो पार्टीज थी उन्होंने एक एन्योलमेंट, अब देखिए यहाँ पे एन जो है वो आर्टिकल है, और आर्टिकल किसके लिए आता है, नाउन के लिए। तो एन्योलमेंट किस तरीके से यूज हो रहा है यहाँ पे, नाउन की तरह आप यहाँ पे यूज कर रहे हो, तो इस तरीके से इसका यूज होता है। चलिए बढ़ते हैं थर्ड पे, थर्ड वर्ड जो है आर्डियस। आर्डियस एक तरीके से अपना एडजेक्टिव की तरह वर्क करता है। इसका यहाँ पे मतलब होता है कि वेरी डिफिकल्ट टू अकम्प्लिश और टू अचीव। किसी टास्क को या किसी भी गोल को या कोई भी चीज़ हो उसको हासिल करना या उसको अचीव करना बहुत ही ज़्यादा टफ हो। ठीक है, एक हार्ड टास्क हो, एक हरक्यूलस टास्क हो। हरक्यूलस एक होता है ना हरक्यूलियन टास्क या हरक्यूलस टास्क। हरक्यूलस टास्क का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क। तो वही इसी तरीके से उसको अचीव करना एक हरक्यूलस टास्क हो, ठीक है, उसको अकम्प्लिश करना एक वेरी डिफिकल्ट हो या वेरी डिमांडिंग आप बोल सकते हैं, एज अ सिनोनिम यूज़ कर सकते हैं, वेरी डिमांडिंग हो। ठीक है, एंटोनिम हो जाता है इजी और नॉट डिफिकल्ट, मतलब बहुत ही ज़्यादा इजी स्टेज हो और बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट ना हो, तो उसको एंटोनिम की तरह यूज़ कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, training to be a gymnast is an arduous activity. तो एक्टिविटी यहाँ पे आप नाउन की तरह यूज़ कर रहे हो और नाउन के लिए आप कोई भी डिटेल देना चाहते हो तो वो एक एडजेक्टिव की तरह वर्क करेगी। तो ये जो है आर्डियस एक एडजेक्टिव की तरह वर्क करेगा यहाँ पे।
और यहाँ पे आर्टिकल एन है वो नाउन के लिए आता है, तो ये आ जाएगा एक्टिविटी के लिए, क्योंकि एक्टिविटी यहाँ पे नाउन है। तो training to be a gymnast, एक जिम्नास्ट को ट्रेन करना एक बहुत ही ज़्यादा हार्ड टास्क है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क है। चलिए एस्ट्यूट यहाँ पे यूज़ करते हैं एक एडजेक्टिव की तरह, इसका मतलब होता है वेरी क्लेवर, बहुत ही ज़्यादा क्लेवर या ज़्यादातर to judging people, judging people, लोगों को जज करने में काफ़ी ज़्यादा क्लेवर हो, ठीक है, डिसीजंस मेकिंग उसके काफ़ी ज़्यादा अच्छे हों। इसको हम सिनोनिम में देख सकते हैं श्रीव्ड, पर्सपिकेशियस, पर्सपिकेशियस यूज़ कर सकते हो, Perceptive यूज़ कर सकते हैं, सगेशियस यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा क्लेवर और बहुत ही ज़्यादा डिसीजन मेकिंग जो पर्सन होते हैं, जो अच्छे डिसीजन लेते हैं, और जजिंग पीपल, ठीक है, पीपल लोगों को जज करने वाले ऐसे पर्सन होते हैं ना, उनको हम यूज़ करते हैं एस्टिट्यूड, इसलिए ये एक नाउन की तरह नहीं, एक एडजेक्टिव की तरह वर्क करता है। और एंटोनिम हो जाता है अनडिसर्निंग, यानी कि इतना ज़्यादा क्लेवर नहीं होते, क्विकली कोई एक्शन लेना। एग्जाम्पल है one must be astute to be a geometry proof. Geometry proof करने के लिए थोड़ा चालाक होना पड़ेगा, थोड़ा अच्छी तरीके से उसको देखना पड़ेगा एक कंसर्न के साथ, ठीक है। चलिए आ जाते हैं फिफ्थ वर्ड की ओर। ये है अपना कार्पिंग, जो कि एक एडजेक्टिव की तरह वर्क करता है। कार्पिंग, कार्पिंग का मतलब होता है डिफिकल्ट टू प्लीज, किसी को संतुष्ट करना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो, या फाइंडिंग फॉल्ट्स, वो जो है कोई भी पर्सन वो हमेशा किसी की गलतियां ही निकालता रहता है, तो उसको हम बोलते हैं कार्पिंग पर्सन, ठीक है। तो कैप्शियस बोल सकते हैं, सिनोनिम की तरह यूज करो तो कैप्शियस, सेंसोरियस या क्रिटिकल, ठीक है, कैप्शियस, सेंसोरियस या क्रिटिकल। एंटोनिम देखिए तो प्रेज करना, या आप बोल सकते हो laud, to laud someone, to appreciate someone, to appreciate, ठीक है ना, तो आप यूज कर सकते हो <clears throat> प्रेज करना, लॉर्ड करना, एप्रिशिएट करना, ठीक है, कमियां ना निकालना, और कमियां निकालने वाले पर्सन मतलब हर एक चीज़ के अंदर कमी निकालने वाले पर्सन को हम बोलते हैं कार्पिंग। यहाँ पे इसका एग्जांपल देखिए, my mother is always carping at me, मतलब हमेशा फॉल्ट्स निकालते रहते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। सिक्स वन पे आ जाते हैं डेस्क्रेट, डेसिक्रेट, जो कि एक वर्ब की तरह हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है to violate the sanctity of F something या टू प्रोफेन, अपशब्द कहना, इस तरीके से आप बोल सकते हो। या सेंसिटी मतलब होता है होली थिंग्स जो होती है ना, उनके बारे में, जो सेक्रेड थिंग्स, तो उनके बारे में गलत बोलना, वॉयलेट करना, ठीक है, गलत कहना या कुछ भी करना, ठीक है।
तो इसका सिनोनिम पड़ जाता है टू एडल्ट्रेट। एडल्ट्रेट का मतलब ही क्या होता है? एडल्ट्रेट का मतलब होता है मिलावटी चीज़ जो होती है ना, नॉट प्योर या जेन्यून, ठीक है, उसको हम यूज़ कर सकते हैं। <clears throat> एंटोनिम बन जाएगा टू कॉन्सिक्रेट, यानी कि आप अच्छे तरीके से बोलना। और ये प्रोफेन जो वर्ड है एक तरीके से बेकार जो लैंग्वेज होती है किसी की, तो लैंग्वेज के पर्पज से हम इसको बोल सकते हैं, लैंग्वेज जो है गलत लैंग्वेज का यूज़ करना। तो एंटोनिम है हो जाएगा to consecrate, to laud, to praise someone, to appreciate someone, इस तरीके से। जैसे एग्जांपल देखिए, the hoodlums desecrated the cemetery by painting the tombstones. Tombstone को उसने पेंट कर दिया। हुडलम्स होते हैं क्रिमिनल्स को बोलते हैं ज़्यादातर हुडलम्स। तो इन्होंने क्या किया, सिमेट्री जो होती है जहाँ पर लोगों को जैसे दफनाया जाता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं सिमेट्री, या जहाँ पे मतलब एक तरीके से शमशान जिसको बोलते हैं, ठीक है, तो वो है तो सिमेट्री। तो वहाँ पे उन्होंने जो टॉम स्टोन्स थे उनको पेंट करके उनकी निंदा करने की कोशिश की, उनको बेकार करने की कोशिश की। तो इस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। सेवेंथ वर्ड पे आ जाते हैं डायलेटरी। डायलेटरी जो वर्ड है एक एडजेक्टिव की तरह हम इसको यूज़ करते हैं। और देखिए यहाँ पे इसको देख लेते हैं, जो हुडलम्स है वो एक नाउन की तरह यूज़ हो रहा है, इसके लिए आर्टिकल द यूज़ किया हुआ है। तो डेसिक्रेटेड यानी कि किसी चीज़ को आप किसी चीज़ के बारे में गलत कर रहे हो, तो वहाँ पे ये एक वर्ब की तरह यहाँ पे यूज़ हो रही है, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं डायलेटरी, जो कि एक एडजेक्टिव की तरह हम यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है डिले करना किसी चीज़ में, ठीक है। प्रोकास्टिनेट एक वर्ड है, इसको हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। और सिनोनिम इसका बन जाता है स्लो है, इनएक्टिव है। अब इनएक्टिव होंगे, स्लो होंगे, तभी तो वो चीज़ में आप डिले करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे डिले करना है, यहीं पे से आ जाता है स्लो हो या इनएक्टिव हो। स्लगिश एक वर्ड है जो कि यूज़ होता है, स्लगिश, ठीक है। तो यहाँ पे डायलेटरी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो इस वर्ड के लिए। एंटोनिम हो जाएगा प्रोसीडिंग, ठीक है, मतलब आप आगे बढ़ते रहना। एग्जाम्पल है the senator is employing the filibuster as a dilatory tactic. एक तरीके से डायलेटरी टैक्टिक यानी कि उसको हमेशा उस चीज़ को डिले करते रहता है इस तरीके से। तो ये थे हमारे आज के कुछ वर्ड्स और आई होप ये आपको सभी समझ में आए होंगे। <clears throat> नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए सेशन के साथ जल्दी। Thank you.